राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी 2024 को होने जा रही है। इसके बाद 23 जनवरी से मंदिर आम लोगों के दर्शन के लिए खुल जाएगा। माना जा रहा है कि मंदिर खुलने के साथ ही बड़ी संख्या में देश विदेश से श्रद्धालु अयोध्या पहुंचेंगे। इसका असर सीधे तौर पर अयोध्या की अर्थव्यवस्था पर दिखेगा। Confederation of All India Traders CAIT के महासचिव प्रवीण खंडेलवाल ने कहा कि मंदिर खुलने के साथ ही छोटे और बड़े व्यापारियों को व्यापार करने के अवसर मिलेंगे। केट के प्रारंभिक अनुमान के अनुसार राम मंदिर खुलने का आर्थिक प्रभाव पचास हजार करोड़ रुपए से ज्यादा का हो सकता है। रिपोर्ट के अनुसार राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में करीब सात हजार से ज्यादा लोग आ सकते हैं। मंदिर खुलने के बाद तीन से पाँच लाख श्रद्धालु प्रतिदिन आने की उम्मीद की जा रही है। ऐसे में आने वाले समय में बड़ी संख्या में अयोध्या में व्यापारियों को कारोबार करने के बड़े अवसर मिलेंगे। श्रद्धालुओं की संख्या को देखते हुए अयोध्या में बड़ी संख्या में होटल खोले जा रहे हैं। स्थानीय प्रशासन के अनुसार करीब तिहत्तर होटलों को बनाने पर काम चल रहा है, जिसमें से 40 अंडर कंस्ट्रक्शन है। ताज होटल द्वारा 100 और 120 कमरों के दो होटल का निर्माण किया जा रहा है। होटलों के साथ अयोध्या में कई बड़े बिल्डर्स की ओर से आवासीय प्रोजेक्ट के लिए जगह खरीदी गई है। ऐसे में माना जा रहा है कि आने वाले समय में कई बड़े आवासीय प्रोजेक्ट्स अयोध्या में लॉन्च हो सकते हैं। अयोध्या में श्रद्धालुओं के आने वाली संख्या को देखते हुए सरकार की ओर से इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जा रहा है। एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 2023 के अंत में किया जा चुका है। वहीं सड़क मार्ग चौड़ीकरण का कार्य भी करीब पूर्ण हो चुका है। Bureau report, Market Times TV.